येसल की ताजा खबरों के लिए सब्सक्राइब केजिए MTD न्यूस चैनल को और दबाएए इस बेल आइकन को ताकि आपको हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेसर मिल जाए दोस्तों पूरे भारत वर्स के पल्स वा अन्य कंपनी से पीड़ित मेरे भाईयो सबीको नवशकार रभी शंकर गौतम मुरादावाद उत्तर प्रदेश दोस्तों मैं एक बात पूछना चाहता हूँ आप लोगों से हमने रहे ITM को, DM को और सांसत को, मंत्रियों को सब को ग्यापन दे लिया दोस्तों इस पस्ट बात यह है कि इन लोगों न हमारी बात को नहीं सुना और इनके सुनने से होगा भी कुछ नहीं क्योंकि जब अब तक नहीं हुआ तो कुछ भी नहीं होगा तो दोस्तों लास्ट में हमारे पास एक ही आदमी बसता है जो हमारे देश का प्रतान मंत्री है दोस्तों एक बात आपसे पूछना चाहता हूँ कि हम कामियाब क्यों नहीं हुए उसकी बज़ा यह है कि हम लोग आपस में एक तानी बनाए हुए है और यह लास्ट आपसन है जो आपका जो छेनों मर्द है यह कितियास होगा दोहजार उनिस का दोस्तों मैं सिर्फ कुछ नहीं कहना चाहता हूँ आप लोगों से एक अपील करना चाहता हूँ और वो अपील आप सुनेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा जितने हमारे कंपनियों में जूनियर सीनियर की रहेंग होती थी उनसे मैं हाठ जोड़ता हूँ एक बार दोस्तों एक बार आप आओ लेकिन हमारे देश के प्रधान मंतरी को अभी तक यह नहीं पता कि पल्से लोग पीडित हैं कितने लेकिन मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ एक तो आप पल्स की बॉंड की एक कौफी लेके आए और एक अपना आधार नंबर आधार कार्ट की फोटो इस्टेट लेके आए और दोनों आपके हाथ में होनी चाहिए जब आपसे मांगी जाएं वहां और जब आपको पूछा जाए कि आपके पल्स में पैसे हैं या अन्य कंपनी में पैसे हैं तो आप जो है मीडिया के सामने अपनी बात को रखना कि हम बैसे नहीं आए यह हमारा आधार नंबर है यह हमारी आईडी है और यह हमारे जो है जि और प्रधान मंतरी की समझ में भी आएगा और जो वहां के हमारे प्रसासन के अधीकारी होंगे उनकी भी समझ में आएगा कि बास्तम में ये पीडित हैं और दोस्तों अभी आपके सामने चलाइए क्योंकि जब भी हमारा अंदोलन अच्छे स्थर पे पहुंच जाता है तो कहीं न कहीं ये दिक्कत आ जाती है कि गौर्णमेंट हमारे साथ खेल खेल देती है जैसे कि अभी आपके सामने खेल दिया कि 5000 का प्रवेंट श्टार्ट कर दिया ये जैसे पहले खिलो ने दिया था आपको 25 का अब 5000 का दे दिया और बाकी जो है अगर जिसका एक लाग का प्रवेंट है तो एक साल में तो ये पच्छी सो का देंगे फिर 5000 का फिर जिनका एक लाग का प्रवेंट हो तो 20 साल में मिलेगा क्योंकि ये तो 25-25 रुपे करके बढ़ रहे हैं तो दोस्तों हम एक बात आपसे कहना चाहते हैं कि एक बार च्छे नुम बार लास्ट आप्स रच दिया है कि वो आपके देश के प्रधान मंत्री से मिलने जा रहे हैं और आप उसमें पूर्ण सहयोग करें देखिए आपसे कुछ जंदा न लिया जा रहे हैं आपसे कुछ फिरोती नहीं मांगी जा रही कि आप फिरोती दे दो हम ये काम कर रहे हैं दोस्तों कुछ नह आईए और बैकाय में मता होगा आज भी कहना चाते हैं फिर लास्ट ओप्सन यह होगा कि आप लोग ठक जाओगे और हम भी ठक जाएगे तो छे नोंबर में देखिए आपने देखा पिछले साल हमने एक महीने भूंकर ताल करी आप लोग यावाज उठाई तो आपके जो ओनलाइन हो गए और अगर आप छे नोंबर में आ जाते हैं तो हो सकता है कि आपको यह पैसा मिल जाए दोस्तो पैसा तो मिली जाएगा आपको एक सम्मान भी मिल जाएगा जो आपको घर पे आकी गाली बगते हैं बत्तमीजी करते हैं आपके रिष्सिदारी भी गड़ जाया हो सकता है कि वह आपको छे नोंबर के बाद में किलियर हो जाए लेकिन दोस्तों सिर्फ एक ही बात आपको मेरी माननी पड़ेगी वह बात क्या है कि आप अपने बॉंड की कॉफी और एक आधार नमबर जरूर लेका आएं और दोस्तों एक बार प्लीज मेहनत कर दो और मेहनत अगर आपने कर दी तो लास्ट ओप्सन होगा प्रधानमंत्री का और प्रधानमंत्री के लावा कोई भी इस हिंदुस्तान में पैसा आपको नहीं दिला सकता अगर कोई आदमी कहता है आपसे के लीगल लड़ाई लड़ो तो दोस्तों वो भी लड़के देख ली लीगल लड़ाई वालों से मैं पूछना चाता हूं कि सुपरिम कोर्ट की रपोर्ट होने के बाद में कौन सी लीगल लए गई यानि सुपरिम कोर्ट नादेश भी दे दिया तो भी पैसा नहीं दे रहे हैं तो हम आज उन से पैसा लेने जा रहे हैं जो इस इतिहास को चला रहे हैं भारत के जो कार रहे हैं उनको पूरा कर रहे हैं तो हम प्रधान मंतरी नरंदर मोदी से भी आपके हातों से अपील कराना चाहते हैं कि हमारा पैसा बापिस मिलना चाहिए और दोस्तों मैं एक बात और कहना चाहता हूं सासन पिर सासन से भी कोई भी हमारे किसी भी क मांगने नहीं जा रहे हैं आप से किबल पैसा मांगने जा रहे हैं और अपनी बात को कहने जा रहे हैं तो आप से उमीद है कि नरेंदर मोदी जी आप बहुत बढ़ी आदमी हैं इस देश को अच्छी जगों पर ले जा रहे हैं और हम लोग को तो आपने बढ़का ही रखा है पांच साल में तो हम अपील करते हैं कि आप प्लीज छे नौंबर को हम से मिलें और हम से बात करें कि ये पैसा कब तक मिल जाएगा और दोस्तों मेरी गारंटी होगी गारंटी के साथ चैलन देना चाहता हूँ जो लोग बॉंड लेके जाएंगे और अप की बार अगर पांच लाख लोग मोच गए तो मैं उसी दिन आप से बादा करना चाहता हूँ कि आपको पैसा उसी दिन मिल जाएगा और इसे में किसी आदमी ने टिपड़ी करी क्या भई पैसा क्यों नहीं मिल लिया तो दोस्तों मैं उसको सबक सिखा के रहूँगा क्योंक किस तरीके से मेहनद की है किस तरीके से पैसा लाने की बात कर रहें तो दोस्तों मैं ज्यादہ बात नहीं कहना चाहता बस सिर्फ यह कहना चाहता हूं किh आप 6 नौमबर को एक इत्यास मना दो और इत्यास के साथ अपने पलस की बॉंड की काफी और आधार काट और अपने चूनियर और अपने सीनियर को साथ लेके उससे हाज जोड़के कि भाईया चलो हमारी लड़ाई है अगर आप पांच लाग पहुंच जाते हैं तो दोस्तों पैसा आपको छे नुवंबर से ही स्टार्ट कराने का काम भारती लोग से बदल का होगा पूरे भारत बर्श को मैं नवशकार करना चाता हूँ सभी को धन्नवाद देना चाता हूँ 6 नुवंबर प्राता 10 बजे प्रदाहान मंत्री निवासकारले पहुंचे रभी संकर गोतम अगर कहीं दिक्कत आपको आ रही है तो मेरा नमबर है 90125 0022 मुरादवाद उत्तार प्रदेश रभी शेंकर गोतम धन्नवाद नवशकार परिवार में कोई दिक्क रहे हैं हम लोग सभी चाहेंगे इनके परिवार की इसमें के तिर्फिया नहीं हो पापिस होती चाहिए उसके लिए सभी से नहां चाहता हूँ इनके जो परिपार्मेंट की वाइस जो सभी परावे तो चीब हो जाएं और आज जबी भाज आएं तो किसी से यह लगी कि आहां भाकी जो पाइस है यह काम्या हो बाकी मेरे जो साथी है अभी जी है नकर आप जावा सुखा जी है पिकास तिरपार्डी जी है और जस्वंत जी है आपके बीच में जो है अरोज है बीसिंग है अभाजबार जी है कौमत हरी जी है आप सरी अलिवास से मेरी जुड़े हुए हैं हमारे बीच में राई दर्दी है और सबसे बड़ी बात में आपको कहना चाता हूँ कि जैसे हमारे इस प्रदेश के जो उत्रा खंट से जिनका कोई पैसा नहीं है वो आपके बीच में अंदोलन करना चाते हैं लडाई लड़ना चाते हैं और जिनका पैसा है वो घर बैटके खला चाते हैं आपके पैसा आजने वो दिन के बाद मिलना सुरू हो जाएगा आप देखिए हरियाना कितनी बूरोगा आपके यहां से उत्रा खंट से काफी दो रोगा वहां से आपके बीच में अभीतरानी और इनका आंदोलन देखिए कि उनने काम नहीं किया है और फिर भी आपके साथ खड़िये और एक उगर आंदोलन करने जा रही है तो अभी सिने दिये जाएगा आपके सामने यह खुत बताएंगी कि आपको आवान भी करेंगी कि मैं कहां आंदोलन कर रही हूँ यह सब खुछ बताएंगी तो सबसे बड़ी बाते इनके रिए छोड़ा ताली हो जाईए नारी है यह देखिया है अब इसे नहीं कर पारें दोस्ते बात आती है अभी बहुत टैम से चले ही मैं पास साज से होब उपर कर रहा हूँ हूँ बांदोलन कर रहा हूँ जोगों को समझा रहा हूँ सोज में भी आए जोगी समझ में याद ये पैसार मिल जाएगा और बड़ा एक तक से बड़ा सवाल आता है